सो गाइस, आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं roblox की प्रॉब्लम के बारे में। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, जब भी आप roblox को यूज़ करते हैं तो आपको प्रॉब्लम आती है connection error, unable to connect server, please check your internet connection. अगर आपको कुछ इस तरह से प्रॉब्लम आ रही है roblox पर तो इसका सोल्यूशन क्या है वो मैं आपको बता देता हूँ। सिंपल से स्टेप्स को फॉलो करना, प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले आपको सेटिंग में आना है। सेटिंग में आने के बाद आपको एडिशनल सेटिंग में आना है। यहाँ पर आपको एडिशनल सेटिंग देखने को मिल रही है, ये देख सकते हैं। यहाँ पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर डेट एंड टाइम देखने को मिल रहा है, इस पर आ जाइए। यहाँ पर आपको डेट एंड टाइम को सही कर लेना है। अगर आप मैनुअली करना चाहते हैं तो मैनुअली डेट एंड टाइम को सही करिए, या फिर सेट टाइम ऑटोमेटिकली यहाँ पर लिखा हुआ है, इसको अनेबल कर दीजिए। ऑटोमेटिक आपका डेट एंड टाइम सही हो जाएगा। और अगर डेट एंड टाइम गलत होगा तो आपको कई बार ये प्रॉब्लम फेस करनी पड़ सकती है। तो डेट एंड टाइम को सही करने के बाद तुरंत बाद आपको क्या करना है, सेटिंग में आ जाना है फिर से, और यहाँ पर स्क्रॉल करना है और यहाँ पर ऐप्स का ऑप्शन देखने को मिलेगा, इस पर आ जाना है। उसके बाद यहाँ पर आपको मैनेज ऐप्स देखने को मिलता है, इस पर क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद आपके सामने जितनी भी आपके मोबाइल की एप्लीकेशंस होती है सब निकल कर आ जाती हैं। यहाँ पर आपको एक सर्च बार मिलता है, सर्च बार में आपको roblox को सर्च कर लेना है। roblox आ चुका है, इसको ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद ये ऑप्शंस आ जाते हैं आपके सामने। सबसे ऊपर लिखा हुआ है स्टोरेज, स्टोरेज पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर सबसे नीचे क्लियर डेटा लिखा है, इस पर क्लिक करिए। यहाँ पर इसका आप क्लियर ऑल डेटा कर दीजिए। जैसे आप इसका क्लियर ऑल डेटा कर देंगे, अगर आपको क्लियर कैच दिखाए यहाँ पर सबसे पहले तो क्लियर कैच करिएगा। उस क्लियर कैच करने के बाद प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है तो आप क्लियर ऑल डेटा कर सकते हैं। तो ये काम करने के बाद आपको बैक आ जाना है और डायरेक्टली अपने मोबाइल को एक बार पावर बटन दबाकर रिस्टार्ट कर लेना है या फिर रिबूट कर लेना है। तो आप देखेंगे जो आपकी प्रॉब्लम होगी वो सॉल्व हो जाएगी गाइज। यहाँ पर पावर बटन दबाना है, देख सकते हैं रिबूट का ऑप्शन आ चुका है। आपके मोबाइल में रिबूट या रिस्टार्ट का ऑप्शन जो भी आए आप कर लीजिएगा। जैसे आपका मोबाइल ऑन होगा आप देखेंगे roblox चलाकर प्रॉब्लम सॉल्व मिलेगी आपको। सिर्फ ये काम आपको कर लेने हैं। अगर आपको फिर भी कोई प्रॉब्लम आज मेरे कमेंट बॉक्स में बताइएगा, मैं कोई और सोल्यूशन आपके लिए लेकर आऊँगा। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till bye, take care, love you all.